व्हलो दोस्तों मैं अपका दोस्त अभेकमार एक बार फिर हाजीर हूं अपने एक ने वीडियो के साथ आज जो मैं वीडियो बना के लएके आया हूं वो है ISO ISO क्या है कैसे bladder बनते हैं कौन कौन से और उसके मेजर ISO के हमारा है कैसे ISO का इस्टेंडर बनता है कौन कितनी कंट्रीज है उसके प्रिंस्पल्स क्या है इसके बारे में हम आज बात करेंगे उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें ताकि मैं और वीडियो बना के लेक तो यह सोका फूल फॉॉर्म होता है इंटरनेशनल और नाजेशन फॉर एस्टेंडर एसा और डा करेंगे मैं घ्रंडर बनाता हूँ एसी आश्टेंडर आश्वार्डेसर सेबन जो निशनल है इसके मेंबर है 167 जो देश है वो इसके मेंबर है अब ही हम सब के दिमाग में आता है कि भाई ISO एस्टेंडर बनता कैसे एस्टेंडर कैसे बनता यह कौन डिसाइड करता है तो उसके लिए 20 बोडिज है और धाई ISO technical committees हैं किसी एक एस्टेंडर को बनाने के लिए यह सारे लोग उस पे अपना बिचार रखते हैं मन्थन करते हैं study करते हैं और वो सब के थूर प्रोसेस होने के बाद वो एक एस्टेंडर का एक सेप लेता है और उसके बाद वो उसको सर्कुलेट किया जाता है उसमें किसी भी तरह की खामिया को सारे लोग एक दूसरे से डिसकस करते हैं एक दूसरे से बात करते हैं और खामियों को दूर करने का प्रयास किया जाता है कि अगर किसी तरह का खामी रह जाएगा तो खिसी ना किसी को उसे problem होने की सभावना रहे गी तो उसको दूर करने के लिए उसको सारी चीजें, जो भी body's हैं यसे प्रटीज body's हैं औरoth 500 technical committee हैं उससारे committee discuss करती है उसके बाद koi भी एक एस्टेंडर उसको हैलाइज किया जाता है हमारे तीन मेजर इस्टेंडर है इसमें ISO 9001 आइसो 9001 फॉर्टा क्वालिटी मैनेज्मेंट सिस्टम है आएसो 9001 क्वालिटी मैनेज्मेंट सिस्टम के लिए वह सिस्टम को क्वालिटी को कैसे मैनेज किया जाए किसी बहुत करता है उसको क्वालिटी को बनाए के लिए सटिंडर हमें बताता है फिर यसके weapon 42001 आईश्टा मैनेज्मेंट सिस्टम इंवार्मेंटल मेनेजमेंट सिस्टम इस extender में हमें ये बताता है कि इंवार्मेंट को कैसे हम कोई भी मतलब उसको क्या बोलता है पॉलूट होने से या इंवार्मेंट को कैसे sustain किया जाए उसके क्वालिटी को कैसे इंप्रूब किया जाए इसके बारे में हमें ISO 14001 हमें गाइडलाइन प्रोबाइड करता है इसके वाल आता है ISO 45001 यह पहले नहीं था इसको उसाज 18001 जो केवल एक हमें फ्रेम था वो इस्टेंडर नहीं था इसको चेंज करके यह बनाया गया ISO 45001 जो अकुपेशनल हेल्थ हैं सेफ्टी मरेजमेंट सिस्टम के बारे में बताता है कि जहां भी हम काम कर रहे हैं या जिस परिवेस में हैं या कुछ भी जहां भी है जैसे भी हैं वह हम इसको कैसे फॉलो कर सकते हैं कैसे इसको इंप्रू करता है आई सओ के कोई भी आई सो है उसके सब्सक्राइब सेट हैं किसे कहरा हुए को कुछ कौ कर रहे हैं तो हमारी इसा नहीं कि हम बैच रहे हैं खरीद हैं वह हमारे लिए क्षपर की बात है कि सीकिलिए कोई सब इस प्रोवाइड भी कर रहे हैं किसी के लिए कुछ भी कर रहे हैं वह हमारी लिए कस्टमर है तो एक होता है पहला प्रिंस्पल में है उसका कस्टमर फोकस दूसरा है लीडर्शिप दूसरा है leadership कोई भी अगर और नय संद है या कहीं भी उसका एक leadership जो उसको कैसे हम आगे front से lead करने वाली बाते हैं इंगेजमेंट of people कैसे आदमी को दूसरे को अपने और नय संद से या किसी भी तरह के जो जितने भी आदमी है person है उसको कैसे engagement किया जा रहा है जैसे कि ट्रेनिंग हो गया बहुत सारे चीज़ें होती है उसमें एक कैसे उसको involved किया जा रहा है उसको मतलब relate किया जा रहा है इसके बाद है process approach process approach में आपका technical documentation बहुत सारे चीज़ है उसके बाद improvement है उसका यह improvement क्या है continuous improvement है ऐसा नहीं कि एक improve कर दिया बंद हो गया नहीं improvement किया फिर उसमें कुछ खामी आई फिर उसको improvement करने की बाद आती है ठीक है उसके बाद हम क्या करते हैं जम audit कराते हैं कुछ भी process करते हैं तो उसमें audits में जो final आते हैं जो कुछ भी finding आते हैं उसके base पे जो decision making है वो भी लेना जरूरी है यह हमें ISO बताता है उसके बाद relationship management एक दूसरे से कैसे हम relationship develop करते हैं यह होती है इसके ISO के principles थैंक्यू अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें और फॉलो करें थैंक्यू